हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से वेलकम है tech and programming YouTube channel में। माई सेल्फ अरुण कुमार मौर्य। मैंने पिछले वीडियो में आप लोगों को AutoCAD 3D के कुछ बेसिक्स कमांड के बारे में बताया था, जैसे box, cylinder, cone, sphere, pyramid, edge, torus आदि। आई होप कि वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा और आप लोग प्रैक्टिस भी किए होंगे। आज हम आपको AutoCAD 3D Modeling की सबसे इम्पोर्टेंट कमांड के बारे में बात करेंगे, जिसका नाम है एक्सट्रूड, और इसके बहुत सारे फीचर्स हैं, सभी के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो के लास्ट तक आप लोग बने रहिएगा। जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, जिससे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक्सट्रूड कमांड यहाँ पे आप लोगों को मिल जाएगी। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ टॉप पे क्लिक करेंगे और एस डब्ल्यू आइसोमेट्रिक पे क्लिक कर देंगे। हम लोग अब एक ऑब्जेक्ट बनाते हैं लाइन के थ्रू। हमने यहाँ से लाइन कमांड लिया और एक रेक्टेंगल को ड्रॉ किया। ऐसे ही हमने एक रेक्टेंगल को ड्रॉ किया, यहाँ मिलाया और इंटर कर दिया। आप लोग देख पा रहे हैं कि रेक्टेंगल ड्रॉ हो गया है। इसको हम एक कॉपी कर लेंगे। इसको हमने कॉपी कमांड लिया, सिलेक्ट किया और इंटर करेंगे। इसके बाद क्या करेंगे, इसको हम कॉपी कर लेंगे। चलिए ठीक है। अभी यहाँ पे देखिए आप लोग, ये सारी एंटिटीज अलग-अलग हैं। रेक्टेंगल की सारी एंटिटीज अलग-अलग हैं, पूरा एक क्लोज ऑब्जेक्ट नहीं है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, एक्सट्रूड कमांड लेंगे। पूरे ऑब्जेक्ट को हमने सेलेक्ट किया और इंटर किया। अब इसके बाद इसमें क्या होगा, एक प्रॉपर हाइट देना होगा हमको। ठीक है, आप एक हाइट प्रॉपर दे सकते हैं, डायरेक्शन देंगे ऊपर की तरफ या फिर नीचे की तरफ। हमने ऊपर की तरफ डायरेक्शन दिया, हाइट दे दिया 300 और इंटर कर दिया। तो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे कि ये पूरा हमारा सॉलिड नहीं हुआ है, ये हमारा सरफेस एक्सट्रूड हुआ है। ठीक है, क्यों हुआ है अभी मैं आप लोगों को बताऊंगा क्यों हुआ है। आप क्या करते हैं, इसको हम करते हैं, इसके जो सारे एंटिटीज अलग-अलग हैं इसको हम पूरा एक क्लोज ऑब्जेक्ट बनाते हैं। इसको बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमको सारे एंटिटीज को ज्वाइन कराना पड़ेगा। इसके लिए क्या करेंगे, हम इसको सबको सिलेक्ट करेंगे और फिर जो है हमने सारे को सिलेक्ट किया और जे इंटर कर दिया। जे हमारा ज्वाइन कमांड के लिए होता है, जे इंटर कर दिया और ये सारे क्या हो गए, एक ज्वाइन हो गया, एक क्लोज ऑब्जेक्ट बन गया है। ठीक है, अब फिर से हम वही काम करते हैं। एक्सट्रूड कमांड लिया हमने, ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट किया और इंटर किया। अब फिर से एक प्रॉपर हाइट देते हैं, हमने 400 दे दिया। अब देखिए हमने दोनों को एक्सट्रूड कराया, लेकिन आप लोग देख पा रहे होंगे दोनों में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। पहला वाला ऑब्जेक्ट हमारा जो है सरफेस एक्सट्रूड हुआ है, बट दूसरे वाले ऑब्जेक्ट का पूरा थ्री डी सॉलिड एक्सट्रूड हुआ है। ठीक है, थ्री डी सॉलिड में कन्वर्ट हुआ है। तो इसमें दोनों में डिफरेंस यह है कि इसके जो सारी एंटिटीज थी वो अलग-अलग थी, एक क्लोज ऑब्जेक्ट नहीं था, इसलिए क्या हुआ, ये सॉलिड में नहीं हुआ। इसको हमने ज्वाइन करा लिया था तो क्लोज ऑब्जेक्ट हो गया था, इसलिए हुआ। ठीक है, तो आप लोग इसको देखिए। अब हम आगे चलते हैं। अब हमने एक रेक्टेंगल यहाँ से लिया और एक रेक्टेंगल को ड्रॉ कर दिया। ठीक है, हमने दो रेक्टेंगल को ड्रॉ किया, हमने क्या किया, दो रेक्टेंगल को ड्रॉ किया। चलो इसको हम पहले वाले को डिलीट कर देते हैं। हमने पहले वाले को सबको सिलेक्ट किया और हमने कर दिया ई इंटर, हो गया इरेज। ओके, अब आइए देखते हैं, हमने दो बनाया है रेक्टेंगल। अब देखिए दोनों क्लोज ऑब्जेक्ट हैं पूरा। फिर से हम एक्सट्रूड कमांड लेते हैं। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे ये भी होता है, जैसे पहले से हमारा क्लोज ऑब्जेक्ट है तो इसके मोड में हम चेंज भी कर सकते हैं। हम क्या करेंगे, सीधे मोड पे भी क्लिक कर सकते हैं। जैसे ही आप मोड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ आपसे पूछेगा सॉलिड में एक्सट्रूड करवाना है या फिर सरफेस में करवाना है। अगर आपको सॉलिड करना है तो एस ओ इंटर कर दीजिए और सरफेस में करना है तो एस यू इंटर कर दीजिए। चलिए सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, सॉलिड में करवाता हूँ, क्योंकि ऑलरेडी पहले हमारा जो है क्लोज ऑब्जेक्ट है तो सॉलिड में ही होगा अगर हम कोई चेंजेस नहीं करते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, एस ओ इंटर करता हूँ और मैं इसको एक्सट्रूड कराता हूँ। इसकी हाइट दे दिया 200। फिर से मैंने वही एक्सट्रूड कमांड लिया और एम ओ इंटर किया। फिर अब सरफेस के लिए क्या करना पड़ेगा, एस यू इंटर करना पड़ेगा। हमने एस यू इंटर किया और इसको सिलेक्ट किया और इंटर किया।
हमने हाइट दे दिया इसका 500। अब यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे भी हम अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं, सेटिंग कर सकते हैं कि हमको सॉलिड में एक्सट्रूड करवाना है या फिर सरफेस में एक्सट्रूड करवाना है। मान लीजिए हमारे कोई क्लोज ऑब्जेक्ट है तो ऑटोमेटिक जो है सॉलिड में होगा, तो अगर हम चाहते हैं कि सरफेस में करवाना है तो उसको हम कर सकते हैं। यहाँ तक आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो चलिए हम आगे चलते हैं। कंट्रोल ए किया हमने, इसको डिलीट किया। चलिए एक रेक्टेंगल फिर से हम ड्रॉ करते हैं। सबसे पहले हम एक्सट्रूड कमांड लेते हैं। ऑब्जेक्ट को हमने सिलेक्ट किया, ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट किया और हमने इंटर किया। अब इसके बाद पहला फीचर से इसका जो है डायरेक्शन। अगर हम डायरेक्शन देके इसको एक्सट्रूड करना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे पहले हमको डायरेक्शन एक देना पड़ेगा। डायरेक्शन देने के लिए हमने स्केप किया सबसे पहले और यहाँ पे क्लिक किया हमने और यहाँ से हमने लगा दिया राइट। राइट लगाने के बाद अब इसको हम एक डायरेक्शन देंगे। मान लो हमने डायरेक्शन दे दिया, ए दे दिया, ठीक है। और फिर से हमने Extrude Command लिया, ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट किया, इंटर किया। अब फिर डायरेक्शन के लिए हमने डी इंटर किया। अब इसके बाद पूछ रहा है स्टार्ट पॉइंट, अब हमको देना पड़ता है यहाँ पे स्टार्ट पॉइंट। स्टार्ट पॉइंट दिया और हमने दिया स्टार्ट एंड पॉइंट डायरेक्शन का। जैसे ही हमने डायरेक्शन का स्टार्ट पॉइंट दिया और एंड पॉइंट दिया तो उस डायरेक्शन में क्या किया, उस ऑब्जेक्ट को एक्सट्रूड कर दिया। ओके, चलिए नेक्स्ट कर देखते हैं। हमने एक ऑब्जेक्ट बनाया, यहाँ पे आप फिर से टॉप लगा सकते हैं। पाथ के थ्रू एक्सट्रूड करने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले एक पाथ देना पड़ेगा। तो पाथ देने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे राइट लगाएंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, एक पाथ बनाएंगे। हमने एक पॉलीलाइन लिया, ए इंटर किया आर के लिए, इंटर किया, ये हमारा पाथ रेडी हो गया है। तब क्या करते हैं, Extrude Command लेते हैं हम, ऑब्जेक्ट को क्या करेंगे, सिलेक्ट करेंगे, इंटर करेंगे। उसके बाद पाथ के लिए हम क्या करेंगे, पी इंटर करेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, हमको क्या करना होता है, पाथ को सिलेक्ट करना होता है। जैसे ही हम पाथ को सिलेक्ट करेंगे और उस पाथ को मिला करके हमारा जो है ऑब्जेक्ट को एक्सट्रूड कर देगा, ठीक है। अब इसके बाद क्या करेंगे, हम यहाँ पे आएंगे, टॉप पे क्लिक करेंगे, फिर से हम एक ऑब्जेक्ट को ड्रॉ करेंगे। एक रेक्टेंगल ड्रॉ किया हमने। अब फिर से Extrude Command लेंगे, इस ऑब्जेक्ट को हम सिलेक्ट करेंगे। इस ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करने के बाद हम इंटर बटन को प्रेस करेंगे।
इसके बाद हमको टेपर एंगल के थ्रू जो है एक्सट्रूड करना है, तो क्या करेंगे हम टी इंटर करेंगे। अब इसके बाद हमको देना होता है टेपर एंगल। आप एंगल कितना देना चाहते हैं, आप एंगल कितना देना चाहते हैं। मान लो हमने दे दिया 25 डिग्री और इंटर कर दिया। ठीक है, तो क्या हुआ, हमारा 25 डिग्री का टेपर बना दिया है। चलिए फिर से एक बार इसको हम देखते हैं। हमने एक रेक्टेंगल लिया, एक्सट्रूड कमांड लिया, इसको सिलेक्ट किया और इंटर किया। टेपर एंगल के लिए हमने टी इंटर किया। अब एंगल हमने दे दिया 25, इंटर किया। फिर से हमने हाइट दे दिया 500, इंटर किया। ये देखिए 500 का ये टेपर कट हो चुका है। चलिए एक बार मैं इसी को सर्कल बना के दिखा देता हूँ। ये हमारा सर्कल है, हमने एक्सट्रूड कमांड लिया, ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट किया, इंटर किया, टेपर के लिए हमने टी इंटर किया, एंगल दे दिया हमने 47 डिग्री, इंटर किया, हाइट दे दिया हमने 600, 600 दे दिया और इंटर कर दिया। ठीक है, आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे टेपर एंगल पे एक्सट्रूड कैसे करते हैं। अब नेक्स्ट आता है हमारा एक्सप्रेशन। एक्सप्रेशन का मतलब क्या होता है, हमारे पास जैसे मान लीजिए कोई एक्चुअल वैल्यू हमको नहीं पता, एक्सप्रेशन पता है, इक्वेशन पता है, तो उसको हम दे करके यहाँ पे एक्सट्रूड कर सकते हैं। ई इंटर करना पड़ेगा सबसे पहले एक्सप्रेशन के लिए, हमने ई इंटर किया एक्सप्रेशन के लिए। ठीक है, अब यहाँ पे हमको एक्सप्रेशन इंटर करना पड़ेगा जो हमारा इक्वेशन है। कोई इक्वेशन है, एक्चुअल वैल्यू हमको नहीं पता है, उसको हम कैलकुलेशन नहीं कर सकते हैं, तो हम क्या करेंगे, वही एक्सप्रेशन को एंटर कर देंगे। वो ऑटोमेटिक जो है ऑटोकैड कैलकुलेट करके उसको प्रॉपर हाइट पे एक्सट्रूड कर देगा उसको। ठीक है, जैसे मान लो जो ten plus twenty plus thirty into two enter किया, ये प्रॉपर हाइट पे एक्सट्रूड हो गया है। ये देखिए इक्वेशन छोटा था इसलिए जो है कम एक्सट्रूड हुआ है। तो इसको देखते हैं कितना हुआ है एक्सट्रूड। इस पर डबल क्लिक करेंगे आप तो यहाँ पे आ जाएगा, हाइट 90 है। ठीक है, इसका जो इक्वेशन हमने दिया था उसकी जो एक्चुअल वैल्यू आएगी वो 90 आएगा। ठीक है, एक बार फिर से आप लोग देखते हैं इसको। आइए, एक रेक्टेंगल बनाया हमने, एक्सट्रूड कमांड लिया, ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करेंगे, इंटर करेंगे, एक्सप्रेशन के लिए इंटर करेंगे। अब यहाँ पे एक्सप्रेशन डालेंगे ten plus twenty plus two hundred, ठीक है। टोटल हमारा कितना हो जाएगा, 230 होना चाहिए। इंटर करेंगे। अब यहाँ पे देखेंगे, क्लिक करने में क्या हुआ, ये 230 आ गया है, ठीक है। इसकी हाइट कितनी है, 230 आ गई है। I hope कि दोस्तों एक्सट्रूड कमांड आप लोगों को समझ में आ गई होगी। आप लोग इसकी प्रैक्टिस कीजिए, कोई डाउट आता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.